आज की वीडियो जो है वो आपके लिए बहुत ही ज्याता इंपोर्टन बहुत ज़रूरी है ये वीडियो में आप लोगों के बहुत सारे सवालों के बाद बना रहे हूं इतने साल हो गए हैं मुझे आप लोगों को निटिंग सिखाते हुए पट एक सवाल है जो mostly हर प्रोजेक्ट स्वैटर बलैंकेट सॉक्स कुछ भी जो भी चीज बनाना सिखाती हूं उसके बाद आता है के मेम इसमें उन कितनी लगेगी आठ प्लाइ उन हैं कितनी लगेगी दस प्लाइ उन हैं कितनी लगेगी मतलब क Rogi कोई भी साईस उठा लें जैसे कि मैंने आपको पहले यह explain किया हुआ है कि जो निडल की थिकनेस होती है मतलब मुटाई या मुटी है या पतली है कितनी साइज निडल की या उन की कितनी साइज है वूल जो है आप इस्तिमाल करें वूल हो एक रिले को कोई भी चीज हो आप चीज बना रहे हैं एक आपके पास हूल है उने या निडल है तो मतलब कि जो भी आपके पास किसी साइज की उन है निडल है उस में से आपको कैसे पता चले कि हमारे प्रोजेक्ट में जो है कितनी जो है वो उन लगेगी यह सवाल मुझे हमेशा आता है अभी तका आ रहा है तो अभी मैं ये जेंट का एक स्वेटर बना रही थी जेंट स्वेटर तो जेंट का स्वेटर बनाते हुए मुझे याद आया कि मैं आप लोगं को ये चीज़ बना बताऊं, एक्स्प्लेंड करूं ताकि आप लोगं का ये टोपी बनाई मैंने सिखाई है एडल्ट के लिए तो बच्चे के लिए कितने फंदे डालें बूटी बनाना सिखाई हैं तो बड़े के लिए स्लिपर्स के लिए कितने फंदे डालें तो मैंने दो वीडियो उसके लिए बनाई हुई है एक वीडियो बनाई है जिसमें हमने प्लेन स्टॉकनेट स्टिच है ना इस टॉकनेट स्टिच प्लेन पे सिखाया हुआ है कि किसी भी प्रोजेक्ट के लिए प्लेन बना रहे हो तो कितने फंदे डालो किसी भी साइज की उन और सिलाई के साथ और अगर डिजैन के साथ बना रहे हो क्योंकि उसमें मल्टीपल आफ कास्ट ऑन स्टिच जोते हैं ना तो अगर डिजैन के साथ बना रहे हो तो इस प्रोजेक्ट के लिए कितने आपको फंदे चाहिए किसी भी साइज की उन और सिलाई के साथ क्यूंकि आपको पता है कि जब हम डिजैन रखते हैं ना को स्टिच पैटरन तो वह आपको डिफरेंट साइज देता है प्लैन बनाओंगे तो डिफरेंट साइज मिलेगी मैंने बेबी केबल स्वेटर बनाना सिखाया हुआ है जिसमें आप देखिए का जाकिए कि प्लैन मेंने बेक रखी है उसके लिए मैंने मुक्तलिफ फंदे लि ज्यादा बड़ा काम नहीं है आप बिगनर हो ना बिगनर के लिए मैं आसानी से बता देती हूं वैसे तो जो गुनाई करते रहते हैं उनको वो थोड़ा सा पेच बनाकर भी पता चल जाता है कि या इतनी वूल में से इतना पेच बनाए तो पूरे पे कित्ती लगेगी लेकि अब ही हम हिसाब लगा रहे हैं एक गोले का यहां पर देखें यह एक गोला है यह जो गोला है ना बॉल है उनका वो है वूल प्लस एक्रिलिक आप इंपोर्टेड ले लो लो कोई भी ले लो बॉल यान का ठीक है किसी भी साइज के किसी भी इस लाइउं के साथ अब आपको परचे पर लिखा हूँ मिलता है यहां पर लेबल होता है कि इसमें 80 gram है 85 gram है 100 gram है 200 gram है कि भाई एक गोले में कितने gram उन है gram का देखते हैं आप अक्सर मुझसे पूछते हैं मैं कितने कितनी उन लगी कितने yarn balls लगे गोले लगे मैं आपको बोलती हूँ कि 500 gram है 200 gram है 300 gram लगी है जिस तरह आप दुकान वाले से लेने जाते हो तो इस जो उन में है न वो 80 gram जो है 80 gram wool है सही है तो अब यह देखे मैंने yarn sweater बना रही हूँ यहां पे मैंने yarn sweater का यहां पे back बनाया हुआ है अब मैं आपको बताऊंगी कि मुझे yarn sweater के लिए 80 gram के गोले से कितनी width और length मिली है उसके बाद मेरे पास नाप पहले से ही है कि length मुझे कितनी चाहिए length तो आपके पास होगी ना भई कोई भी sweater बना रहे हैं आप लोग वैसे मैंने जो भी sweater बनाना सिखाए हूए है ना उसकी मैं starting में black screen पे पहले लिख देती हूँ कि 3 ply wound और मैंने इतनी लिए less or more थोड़ा कम ज्यादा needle की size के हिसाब से ठीक है लेकिन मैं आपको easy way बताती हूँ less or more को छोड़ें कि भाई आपके पास 100 gram का गोला है या 80 gram का गोला है या मतलब कि कितना भी gram का 100 का भी होता है जादा भी होता है कम भी होता है ठीक है एक गोले मैंसे मुझे कितनी जो है यहां पर 3 ply है ये और 80 gram का गोला है मुख्तलिफ होता है मैं इसको follow करके बता रही हूँ तो आप कैसे देखेंगे भाई आप sweater बुनना शुरू करेंगे में विर्थ को दिमाग में रखके और आगे शुरू करेंगे और देखेंगे कि एक गोले में खतम हुआ है तो पूरी लेंथ के लिए मुझे कितने गोले इस स्वेटर की बैक में लगेंगे जब बैक निकल आएगी तो आपको पता चलेगा कि फ्रंट में भी इतने गोले लगने है अब भी इतने स्वेटर बुन बुन के मुझे तो पूरा अंदाजा हो गया है कि निडल्स जो हैं फाइव एम एम की हैं और जिहें थ्री प्लाई लेकिन देखें आप कोई भी फॉलो कर लें कोई भी सही है विर्थ तो तो हमारे पास अल्रेडी है लेंथ मैंने देखनी है कि भाई मुझे कितनी मिली है इस से तो मुझे पता चल जाएगा कि एक गोला को दोनों डिस्क्रप्शन में दे दूँगी उसके यह देखे मैं यहां से एक फंदा छोड़ के ना परी हूँ क्यों क्योंकि यह स्लाई में आता है एक फंदा आखरी वाला साइड वाला ज्याता इसको खींचना नहीं है आपने अच्छा यह जेंट स्वेटर है मीडियम ट सकते हैं कि मीडियम टू लार्ज से अब अच्छा यहां पर देखें ट्वेंटी थ्री इंच आई है यहां पर हमारी विर्थ इसकी विर्थ मैंने कल्कुलेशन करके डाली हुई थी पस मैं आपको यह बता रही हूं कि 80 ग्राम के गोले में से कितनी विर्थ मिली है मुझे 23 इसकी विर्थ मिली है बॉर्डर के बाद मैंने कोई फंदे नहीं बढ़ाये यहां पर यह टूटोरियल में आपके लिए बना रही हूं आपको वह भी अपलोड करूंगी पूरी उन के साथ के पूरी उन कितनी लगी है इस पर अभी फिलाल यह देखें ओके तो भाई अगर सिलाई के ऊपर से में नाप रही हूं तो मुझे इसकी विर्थ मिली है साड़े दस इंचेस साड़े दस इंचेस की इसकी लेंथ है कितने गोले में से मिली 80 ग्राम का एक गोला है जिस पे मैं 5 mm की स्लाई इस्तमाल कर रही हूँ 3 बलाए वूल है तो वूल प्लस एक रिलेक कोई भी बस आप मेथड देखें भाई अगर मुझे साड़े 10 इंचिस की लेंथ मिली है इतना यह पुरा एक गोला है यह वाला यह पुरा गोला है यह तो आप अंदासा लगाएं अगर मैं यह स्वेटर रख रही हूँ 25 25 इंचिस का let's suppose अभी तो मैं जब यह स्वेटर बनाऊंगी तो मैं आपको दिखाती जाऊंगी नाप भी बताऊंगी सब कुछ let's suppose कि अगर मैं ये स्वेटर 25 इंच रख रही हूँ या मतलब के 30 इंच का रख रही हूँ तो अगर यह वाला गोला है इसमें से साड़े दस मिला है तो दो गोले इस्तमाल हूँगे ऐसे तो 20 इंचिस हो जाएगा अप समझ में आईए आपको बात आपको पता लग गया ना कि अगर मैं 20 इंचे अगर आप बना रहे हैं अपने किसी स्वेटर के लिए या अगर ब्लैंकेट बना रहे हैं कोई 20 इंचे का है या 25, 26 या 30 इंचे का ब्लैंकेट बना रहे हैं कितने ग्राम वूल लगेगी अब यह आप कहेंगे कि मैं मैं क्या पहले एक गोला लेके यह बनाके देखेंगे और फिर जो है वो दूसरे गोले लेकर आएंगे इस स्वेटर के लिए भाई मैं आपको बता दूंगी यह कितने लगेंगे लेकिन आपने क्या करना है यह एक टा ग्राम का फरक होता है भाई यह असी है तो सो ग्राम का हो जाता है आपके पास एक यह दो सो ग्राम का तो आपको अंदाजा है कि बतल कितना फरक है लेकिन मोसली हम एक इन इस्तमाल करते हैं कि भाई पासवली दुकान पे मिल रही है यही ले रहे हैं तो आपको पता है कि ए इतने नंबर की स्लाई थी और मुझे विट्थ और लेंथ ये मिली अगली बार जब भी आप उन लेके ने जाएंगी तो आपका ये मसला हल हो जाएगा ये मैथट मैं अभी तक फॉलो खरती हूँ कि अब देखो मैं इसकी नाब देखूंगी कि मुझे कितनी चाहिए हाफ से हाफ कर लें इतनी तो आपको देखें अंदाजा लग जाएगा पता चल जाएगा कि कितना हमने इसकी टोटल कितने बॉल लग जाएंगे इसमें बहुत यह असान मैथट है ये आप बिगनर के लिए यकीन करें ये बहतरी इन टिप है क्योंकि आप आपने हम हर वक्त जिन्देगी भर मतलब कि हमें ये टेंशन होती है मुझे भी होती है भाई ये प्रोजेक्ट बिनाना जा रही हूं कितनी वूल लगेगी कितनी नंबर किसलाई के साथ है कितनी ठिकने से उसकी हमेशा का मसला आपका हल हो गया होगा इससे आप ये करके जो भी उन लिखती है बनाती है ना जिस भी उन से एक दफ़ा इस्तमाल की उन उसकी कल्कुलेशन लिख दी कि भाई एक बॉल में से हमें कितनी इसकी विट्ट और लेंथ मिलती है साइड पर नोट डाउन करके रख लें फिर आप जब दी प्रोजेक्ट बनाना चाहेंगी आप खोल के देखेंगी कि मेरी कितनी वूल लगी थी क्या हुआ था कैसे हुआ था ये करें बाकी रही बात किसी भी साइस निडल की साइस के साथ क्या वूल जो है कितने फंदे डाल सकते हैं किस फूल के साथ और किस निडल के साथ कितने फंदे किसी भी में प्रोजेक्ट के लिए वह सेपरेट वीडि WILL है किजेगा मैं कोशिश करके description link दे दूँगी hope so आपकी help हो गई हो अगर फिर भी कोई चीज ना समझे हो तो आप description इसमें comment box में comment कर दीजेगा i'll help you description में link को कोशिश करके दे दूँगी उन वीडियो का वो देख लीजेगा thank you so much वीडियो को subscribe करके bell icon जरूर दबादें ताकि आपको सारी वीडियो से सीव जाए अलाफिस